आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो फ्रेंड्स, हमारा जो क्वेश्चन है उसमें बोला गया है कि शो करो कि एक ट्रायंगल ABC में इसकी वैल्यू जो है ना वो वन के इक्वल है। ठीक है, तो हम क्या करते हैं कि इसको पहले सॉल्व करते हैं। ठीक है, उसके बाद हम इन सभी को लिखते जाएंगे। तो देखो ये हो गया मेरा cot B और प्लस में कितना है अपना cot C है और डिवाइडेड बाई कितना अपना tan B है और प्लस में कितना है अपना tan C के इक्वल है। ठीक है, तो देखो हम क्या कर रहे हैं ना कि इन सभी को साइन कॉस में चेंज कर देते हैं। तो देखो मुझे पता है कि भाई कॉट जो होता है वो कॉस बाई साइन होता है, मतलब ये हो जाएगा मेरा कॉस बी डिवाइडेड बाई कितना साइन बी हो जाएगा और प्लस में इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी अपना कॉस सी और डिवाइडेड बाई कितना साइन सी। ठीक है, और डिवाइडेड बाई क्या चलेगा अपना टेन को चेंज करते हैं तो ये हो जाएगा मेरा साइन बी और डिवाइडेड बाई कितना कॉस बी। ठीक है, क्योंकि टेन क्या होता है साइन बाई कॉस होता है, तो ये हो जाएगा मेरा साइन सी और डिवाइडेड बाई कितना हो जाएगा मेरा कॉस सी के इक्वल। ठीक है, तो यहाँ से एलसीएम लूंगा तो कितना आ जाएगा, ऊपर एलसीएम लूंगा तो यहाँ पर आएगा मेरा साइन बी, साइन बी और साइन सी आएगा, और यहाँ पर मल्टीप्लिकेशन करूंगा तो ये कितना हो जाएगा मेरा साइन सी और इंटू में कितना कॉस बी हो जाएगा और प्लस में यहाँ पर साइन बी और इंटू में कितना कॉस सी हो जाएगा। ठीक है, चलो अब नीचे वाले का भी देख लेते हैं। तो देखो नीचे वाला आएगा मेरा, यहाँ पर एलसीएम लूंगा तो कितना आ जाएगा मेरा कॉस में बी और कॉस में सी आ जाएगा। ठीक है, और, और यहाँ पर मल्टीप्लिकेशन कैसे होगा कॉस के सी के साथ, तो ये हो जाएगा मेरा साइन बी और साइन बी और कॉस में सी हो जाएगा और प्लस में, प्लस में यहाँ पर हो जाएगा कॉस बी और अपना साइन सी के इक्वल। ठीक है, तो देखो ये देखो अपना क्या है साइन बी कॉस सी और यहाँ पर भी देखो साइन बी कॉस सी है और प्लस में cos B sine C, cos B sine C same ही तो है। ठीक है, तो ये दोनों क्या हो जाएंगे कट जाएंगे। ठीक है, तो ये और ये क्या होगा कट गया। चलो तो बचा क्या, देखो ये अपना वन बाई में साइन बी और इंटू में कितना साइन सी है। ठीक है, चलो और ये कितना है अपना, इसको ऊपर ले जाऊंगा तो ये कितना हो जाएगा ऊपर हो जाएगा मतलब कॉस बी और इंटू में कितना अपना cos C divided by one हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ से देखो cos B divided by sine B ये कितना होगा cot B के इक्वल होगा। ठीक है, और यहाँ पर cos C divided by sine C ये किसके इक्वल होगा cot C के इक्वल हो जाएगा। ठीक है, इसका मतलब ये होता है कि भाई अगर इस तरह का है, इसका मतलब ये होता है कि भाई इसकी वैल्यू हो जाएगी मेरा cot B और इंटू में कितना cot C के इक्वल, ठीक है। देखो यही हमने निकाला है। चलो तो देखो इन सभी की वैल्यू हम लिख देते हैं। तो देखो ये cot B cot C है तो इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, इसी तरह का है बट सी और ए है यहाँ पर, तो ये हो जाएगा cot C और कॉट इंटू में cot A और ये हो जाएगा cot A into में कितना cot B, ठीक है। तो एल एच एस लेके चल रहे हैं हम, तो एल एच एस में हो जाएगा मेरा cot B और इंटू में कितना cot C और प्लस में कितना, देखो cot C और cot A, cot C और cot cot है A और प्लस में कितना है cot A और cot B है, ठीक है। तो देखो अब मैं क्या कर रहा हूँ ना कि इन सभी को tan में चेंज कर देता हूँ। तो देखो ये हो जाएगा वन बाई टेन बी, ये वन बाई टेन सी, तो वन बाई वन बाई अपना यहाँ पर हो जाएगा टेन बी और ये अपना टेन सी, ठीक है। अब प्लस में इधर कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा मेरा वन बाई में टेन सी, टेन सी और टेन ए, ठीक है। और प्लस में यहाँ पर वन बाई में टेन ए, टेन ए और टेन बी के इक्वल, ठीक है। चलो तो इन सभी का अगर मैं एलसीएम ले लूँगा तो वो कितना आ जाएगा, तो देखो एलसीएम लूँगा तो एलसीएम आएगा मेरा टेन ए, टेन ए और इंटू में कितना टेन बी और इंटू में कितना टेन सी आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर किससे मल्टीप्लिकेशन होगा, तो देखो टेन बी और टेन सी ऑलरेडी अब ऑलरेडी है यहाँ पर, तो टेन ए से होगा, तो ये हो जाएगा मेरा टेन ए और प्लस में यहाँ पर देखो टेन बी, ठीक है, और यहाँ पर कितना टेन सी, टेन सी, ठीक है। चलो तो देखो यही एक ट्रायंगल ए बी सी जो एंगल है वो क्या है, एक ट्रायंगल का एंगल है, तो तीनों का सम जो होगा A plus B plus C ये किसके इक्वल होगा, पाई के इक्वल होगा, ठीक, क्योंकि देखो ट्रायंगल में, किसी भी ट्रायंगल में सभी एंगल का सम जो होता है पाई के इक्वल होता है, ठीक है। तो अब मैं क्या कर रहा हूँ ना कि इसमें टेन ले रहा हूँ दोनों साइड में, तो ये हो जाएगा मेरा tan A plus B plus C ये इक्वल हो जाएगा टेन पाई के, ठीक है। और टेन पाई की वैल्यू कितनी होती है, जीरो के इक्वल होती है, ठीक है। तो इसका मतलब tan A plus B plus C ये इक्वल हो गया किसके, जीरो के। अब हमको पता है कि भाई tan A plus B plus C इसका फॉर्मूला क्या होता है, इसका फॉर्मूला होता है मेरा टेन ए और प्लस में कितना टेन बी, टेन बी और प्लस में कितना टेन सी, ठीक है, और माइनस में कितना टेन ए और इंटू में टेन बी और इंटू में कितना टेन सी और डिवाइडेड बाई, डिवाइडेड बाई मेरा चलता है वन माइनस में टेन ए इंटू में कितना टेन बी, ठीक है, और माइनस में टेन बी और इंटू में कितना टेन सी और माइनस में टेन सी और इंटू में कितना टेन ए के इक्वल, ठीक है। तो देखो इसकी वैल्यू जीरो के इक्वल है, इसका मतलब ये ऊपर वाला क्या होगा, जीरो के इक्वल होगा, ठीक है। तो ऊपर वाला जीरो के इक्वल होगा, इसका मतलब क्या होता है कि टेन ए और प्लस में कितना टेन बी और प्लस में कितना टेन सी और माइनस में कितना टेन ए और इंटू में कितना टेन बी और इंटू में कितना टेन सी, ये इक्वल होगा किसके, जीरो के, ठीक है। तो यहाँ से हम बोल सकते हैं कि भाई टेन ए और प्लस में कितना टेन बी और प्लस में कितना टेन सी, ये इक्वल हो जाएगा टेन ए और इंटू में कितना टेन बी और इंटू में कितना टेन सी के इक्वल, ठीक है। तो देखो यहाँ पर जो मेरा चल रहा है, यहाँ पर क्या है, ये टेन ए प्लस में टेन बी प्लस में टेन सी आया है, ठीक है। तो इसको हम लिख सकते हैं टेन ए इंटू में टेन बी इंटू में टेन सी, ठीक है। तो ये देखो टेन ए इंटू में टेन बी टेन सी हो जाएगा, तो डिवाइडेड बाई वही चीज़ है, तो ये वन के इक्वल आ जाएगा ना। इसका मतलब यहाँ पर देखो ये हो जाएगा मेरा टेन ए और टेन बी और टेन सी और डिवाइडेड बाई कितना, डिवाइडेड बाई हो जाएगा मेरा यही टेन ए टेन बी और ये अपना टेन सी, ठीक है। तो ये ये कितना हो जाएगा, वन के इक्वल हो जाएगा। तो आ गया ना ये आर एच एस के इक्वल, ठीक है। तो यहाँ से हो गया मेरा L H S is equal to R H S के इक्वल, ठीक है। तो ये हो गया मेरा प्रूफ्ड। तो होप आपको समझ में आया होगा। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।